हाल ही में मेरे एक दोस्त ने एक नया laptop ऑर्डर किया और उस laptop को उसने ओपन किया, उसके बाद स्टार्ट बटन को प्रेस किया और स्टार्ट बटन प्रेस करने के बाद उसके सामने विंडोज़ की कुछ सेटिंग आ गई और उसे देख के वो कंफ्यूज हो गया। भाई इसमें से कौन सी सेटिंग ऑन करनी है, कौन सी सेटिंग ऑफ करनी है, कौन सी सेटिंग को स्किप करना है, उसे समझ में नहीं आ रहा था। तो उसने मुझे फ़ोन लगाया और मेरा गाइडेंस ले लिया। तो मुझे लगा यार ये तो प्रॉब्लम सबके साथ हो सकती है। लोग अपने स्टडी के लिए laptop ऑर्डर करते हैं, अपने वर्क के लिए laptop ऑर्डर करते हैं और जब वो laptop लेते हैं, पहली बार ऑन करते हैं तो उनको पता ही नहीं कि भाई कौन सी सेटिंग ऑन और ऑफ रखनी चाहिए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। जी हाँ, तो इसीलिए मैंने एक laptop ऑर्डर किया है। मैं अभी आपको प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूँ कि अगर आप पहली बार laptop खरीदते हो तो कौन कौन सी चीज़ों को आपको ध्यान में रख के laptop की सेटिंग को करना चाहिए। ये मैं आपको step by step बताने वाला हूँ। साथ ही में जो laptop आपने ऑर्डर किया है ऑनलाइन एक्चुअली, तो वहाँ पे ऑनलाइन में बताया कि भाई इसमें एट जी बी रैम है, ये प्रोसेसर है, तो वही laptop आपको मिला है कि नहीं मिला है, वो प्रोसेसर आप कैसे चेक कर सकते हो, रैम आप कैसे चेक कर सकते हैं, और पहले डेस्कटॉप की सेटिंग्स आप कैसे कर सकते हैं, डेस्कटॉप के आइकॉन आप कैसे ला सकते हैं, ऐसी ढेर सारी चीज़ें मैं एक साथ यहाँ पे बताने वाला हूँ। और साथ ही में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ laptop यूज़ करने के टिप्स और ट्रिक्स। जी हाँ, अगर आपकी laptop की performance आपको अच्छी चाहिए, बैटरी लाइफ अच्छी चाहिए, तो आपको उस laptop को कैसे रखना है, किस तरह से यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर आप आगे चलकर नया laptop ऑर्डर करने वाले हो तो ये वीडियो ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि शायद आप भी ये चीज़ें नहीं जानते होंगे। तो चलिए, मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। शुरू करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग टॉपिक। Let's begin. तो चलिए, मैंने जो नया laptop ऑर्डर किया है वो है lenovo कंपनी का laptop. अब वो कौन सा मॉडल है, क्या क्या रैम है, कैसे है, सब कुछ मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो में। लेकिन पहले उसे अनबॉक्स मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, जो कि आपको दिखा रहा है। फटाफट अनबॉक्स कर लेते हैं। ये अनबॉक्सिंग का चैनल नहीं, इसलिए एक एक चीज़ मैं अनबॉक्स करके नहीं दिखाऊंगा। इसमें बेसिकली आपको laptop चार्जर सब मिल जाता है। तो यहाँ पे इस laptop को मैंने अभी ले लिया है, ओपन करके रखा है। अब मैं इसे स्टार्ट करके आपको दिखाऊंगा और एक एक सेटिंग्स आपको समझाऊंगा कि भाई स्टार्ट बटन पर प्रेस करने के बाद आपको क्या क्या सेटिंग मिलेगी। इस laptop की फीचर्स भी है मैं आपको बताऊंगा, और साथ ही मैं आपको इस laptop की सेटिंग होने के बाद मैं आपको यूजफुल टिप्स बताऊंगा। तो चलिए पहले मैं आपको दिखाता हूँ laptop स्टार्ट करके। तो चलिए इस नए laptop को मैं कर रहा हूँ यहाँ पे ओपन और इसे कर रहा हूँ मैं यहाँ पे स्टार्ट। फटाफट आपको प्रोसीजर मैं आपको बताने वाला हूँ कि step by step हमें करना क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप lenovo का लोगो आ चुका है और यहाँ पे जस्ट मूवमेंट लिख के आएगा। पहले ये क्या करेगा, कुछ फाइल्स को, विंडोज़ की फाइल्स को यहाँ पे पहले अरेंज करेगा प्रॉपरली आपके लिए, और उसके बाद स्टार्टअप होगा। अब क्या क्या स्टार्टअप की सेटिंग है यहाँ पे आपको देखने मिलेगी। तो चलिए Windows 11 मेरे laptop में अवेलेबल है, जिसका लोगो आपको दिखाई दिया अभी। और सबसे पहले यहाँ पे is this right country और रीजन, यहाँ पे आपको कंट्री सेलेक्ट करनी है। तो मैं पहले इंडिया सेलेक्ट करूंगा। यहाँ पे ये बेसिक सेटिंग है, जैसे आप नया मोबाइल लेते हो वैसे ही कुछ यहाँ पे सेटिंग्स आपको मिल जाती है। यहाँ पे मैंने इंडिया कंट्री सेलेक्ट की है, एस बटन पे क्लिक कीजिए।
उसके बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है इंग्लिश इंडिया, जो कि आपका कीबोर्ड का लेआउट रहेगा। तो मैं इंग्लिश इंडिया यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा, येस करूँगा। उसके बाद want to add second keyboard layout, नहीं फिलहाल तो ज़रूरी नहीं है, ऐड करना है तो आप कर सकते हैं मल्टीपल लेआउट कीबोर्ड के, यहाँ पे फिलहाल ज़रूरी नहीं तो मैं स्किप कर देता हूँ। Step by step मैं चीज़ें बता रहा हूँ कि भाई कौन सी चीज़ें आपको यहाँ पे रखनी, कौन सी नहीं रखनी। उसके बाद आपको यहाँ पे इंटरनेट कनेक्ट करना होगा, तो मैं यहाँ पे कनेक्ट ऑटोमेटिकली वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कनेक्ट करता हूँ, क्योंकि ये हमारा इंटरनेट वाईफाई का नाम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके बाद मैं password डाल दूंगा। तो यहाँ पे मैंने password डाल दिया है, मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्रोसेस हो जाएगा। मतलब हमें पहले से नेटवर्क से कनेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो मैंने इसे कनेक्ट कर लिया वाईफाई से, मैं इसे नेक्स्ट करूँगा। चेकिंग फॉर अपडेट्स आ रहा है। अगर आपके पास वाईफाई नहीं है तो आप मोबाइल को हॉटस्पॉट एक्टिवेट करके आप laptop के वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट करना आपके सिस्टम को बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। रीज़न बिहाइंड it, जो भी विंडोज़ के लेटेस्ट अपडेट है ये यहाँ पे आ जाते हैं और अपडेट करना तो बहुत ज़रूरी है। मैं आपको कहता हूँ कि हमेशा पहले laptop लेने के बाद आप इंटरनेट कनेक्ट करिए करिए, क्योंकि वहाँ पे अपडेट होना विंडोज़ का बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद यहाँ पे please review the licence and agreement ये ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे मैं एक्सेप्ट करता हूँ क्योंकि ये लास्ट अपडेटेड जून 2021 का मिल रहा है मुझे यहाँ पे, तो मैं इसे एक्सेप्ट कर देता हूँ। विंडोज़ का नया अपडेट यहाँ पे इंस्टॉल होगा, जिससे क्या होगा, बेसिकली अपडेट अगर होगा आपका विंडोज़ तो आपके पास विंडोज़ का जो लेटेस्ट डिफेंडर है वो भी आ जाएगा। विंडोज़ का एक लेटेस्ट डिफेंडर है जो वायरस से आपके laptop को प्रोटेक्ट करता है, वो आगे मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें कर दी है। सबसे पहले steps क्या है मैंने आपको बता दिया। अभी यहाँ पे नेम ऑफ योर डिवाइस, आप अपने डिवाइस का नाम रखिए। तो मैं यहाँ पे डिवाइस का नाम रख रहा हूँ, सपोज जो भी आपका नाम है आप यहाँ पे रख सकते हैं। मैंने नाम दे दिया सपोज यहाँ पे अक्षय, राइट। इस तरह से आप अपने डिवाइस को नाम दे दीजिए जो भी नाम देना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। अगर आपको ये नाम नहीं देना है स्किप भी कर सकते हैं, बट मैं आपको बताऊंगा step by step जाइए, नाम दीजिए, नेक्स्ट कीजिए। जस्ट मूवमेंट, जब कभी भी आप कोई भी स्टेप से यहाँ पे करोगे उन सभी के लिए वो यहाँ पे क्या कर रहा है, आपके विंडोज़ के अंदर फाइल्स तैयार कर रहा है। जैसे आपका एक यूज़र अकाउंट आपने बनाया तो आपके लिए एक फाइल यहाँ पे तैयार हो रही है आपके नाम से बेसिकली, जहाँ पे क्या होगा आपका एक लॉगिन अकाउंट तैयार होगा, सारी चीज़ें तैयार होगी। तो इसलिए step by step वो क्या करेगा, जब भी यहाँ पे सिस्टम में ऐड करते हो तो उसके सेटअप को यहाँ पे जनरेट करता है, उसकी सिस्टम फाइल्स को यहाँ पे जनरेट करता है और वो बार बार एक दो बार तो कम से कम रिस्टार्ट कर लेगा। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको जस्ट मोमेंट लेके आ रहा है और वो प्रोसेस कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे अनलॉक योर माइक्रोसॉफ्ट एक्सपीरियंस लिख के आ रहा है, तो यहाँ पे आपको साइन इन बटन पे क्लिक करना है। माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट साइन इन इसलिए कीजिए यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे जब आप नया laptop खरीद रहे हो तो बेसिकली आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होना चाहिए। यहाँ पे आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट इसलिए होना चाहिए क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज़ या फिर माइक्रोसॉफ्ट के जितने भी स्टोर के ऊपर एप्लीकेशंस रहते हैं वो आप इस माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से ही डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। तो let's go ahead and sign in. तो अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट नहीं तो माइक्रोसॉफ्ट वेबसाइट पे जाकर आप अकाउंट बना सकते हैं। वैसे भी यहाँ पे अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे क्रिएट वन बटन भी मिल रहा है आपको। तो मैं यहाँ पे क्रिएट वन बटन पे क्लिक करके एक नया अकाउंट बना लेता हूँ, या फिर डायरेक्टली आप यहाँ पे साइन इन बटन पे क्लिक करके साइन इन कर सकते हैं अगर आपके पास अकाउंट है। तो मैं क्रिएट वन बटन पे क्लिक करके एक अकाउंट फटाफट बना लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट बना लिया है, आप देख सकते हैं, और उसे लॉगिन भी कर लिया। मतलब यहाँ पे क्रिएट वन बटन पे क्लिक करके आपका जीमेल आईडी डालिए, फिर आपका नाम और password भी सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपके ईमेल पे ओटीपी आता है, वो ओटीपी डाल दीजिए। तो बहुत सिंपल स्टेप्स है, मतलब आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट बनाने के लिए कहीं पे अलग से जाने की जरूरत नहीं, वैसे यहाँ पे बना सकते हैं। और आपके पास पहले से अकाउंट है तो उसे टाइप कीजिए, उसका password टाइप कीजिए। password भूल गए हो तो भाई नया अकाउंट बना लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपका जीमेल आईडी डाल के, ओके। और या फिर फॉरवर्ड password करके आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो वैसे यहाँ पे आगे आने के बाद इंपॉर्टेंट चीज़ है क्रिएट पिन। अब आपको यहाँ पे पिन क्रिएट करना होगा अपने laptop के लिए। मतलब आप जब laptop लॉगिन करने जाओगे तो भैया पहले पिन पूछेगा, उसके बाद ही लॉगिन होगा। ये सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए रखना ज़रूरी है आपके लिए, राइट। तो आपका laptop आपके सिवा कोई और एक्सेस ना कर पाए। अब ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं वैसे भी। So I am going to create a pin over here. So मैं यहाँ पे पिन एक तैयार कर रहा हूँ। यहाँ पे इंक्लूड लेटर्स एंड सिंबल्स भी चाहिए तो आप ये चेक कर सकते हैं, वो भी आप इंक्लूड कर सकते हैं इसमें। फिलहाल मैंने एक पिन तैयार कर लिया सिंपल सा चार डिजिट का, और ओके बटन पे क्लिक किया। पिन आप तैयार करते समय री इंटर करना है, मतलब दो बार वही पिन इंटर करना है। उसके बाद choose privacy setting for your device, ये सारे ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं, जैसे लोकेशन हो गया या फिर फाइंड माई डिवाइस। बहुत सारे लोगों को पता नहीं कि भाई फाइंड माई डिवाइस ये laptop में भी सेटिंग आती है, तो ये भी यहाँ पे इनेबल करके रखिए आप फाइंड माई डिवाइस, जिससे क्या होगा इन फ्यूचर अगर आपका laptop चोरी जाता है तो आप माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट लॉगिन करके उसका डिवाइस का लोकेशन भी देख सकते हो। ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है जिससे आपको बाय डिफॉल्ट यहाँ पे इनेबल सेटिंग मिल रही है, उन सभी को इनेबल ही रखिए। तो यहाँ पे सारी चीज़ें इनेबल होने के बाद आपको एक्सेप्ट करना है। सो फाइंड माई डिवाइस बहुत काम की चीज़ है, उसे तो ज़रूर इनेबल रखिए। बेसिकली वो बाय डिफॉल्ट इनेबल रहता ही है। तो उसके बाद प्रोटेक्ट योर डिवाइस ये स्क्रीन आ रही है और ये lenovo की तरफ से एक प्रोटेक्टेड एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल होने वाला है। तो मेरे ख्याल से इसकी अभी ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऑलरेडी हमने फाइंड माई डिवाइस ऑन किया है, तो ये करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे lenovo पे अकाउंट तैयार होगा, वो सारी चीज़ें होगी, तो इसलिए मैं इसे स्किप कर रहा हूँ ये वाली चीज़ों को। तो ये जो होता है बेसिकली हर एक अलग अलग सॉफ्टवेयर कंपनी, जैसे ये lenovo का है तो lenovo उसके लिए ये प्रोटेक्ट योर डिवाइस का फीचर दे रहा है, डेल रहेगा तो डेल अलग फीचर देता है यहाँ पे। तो वो जो फीचर्स है जो laptop के रहते हैं बेसिकली, मतलब laptop की कंपनी के रहते हैं, तो वो आपको एक्टिवेट वैसे भी करने की जरूरत नहीं, विंडोज़ की फीचर हमने ऑलरेडी ऑन किया, तो मैं इसे स्किप कर रहा हूँ फिलहाल। तो उसके बाद लेट्स कस्टमाइज योर एक्सपीरियंस, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से उन्होंने बोला है, देखिए उन्होंने बोला है कि भाई आपके एक्सपीरियंस को पर्सनलाइज करने के लिए टिप्स और एड्स हम आपको भेजेंगे हमारी तरफ से, तो उसके लिए आप किस में रुचि रखते हो। बेसिकली आप इंटरटेनमेंट के लिए laptop यूज़ करो, गेमिंग के लिए, स्कूल के लिए, तो आप ये चेक कर सकते हो। और ज़रूरी नहीं ये फील करना है, इसे आप स्किप भी कर सकते हैं, बाद में भी इसकी सेटिंग आप चेंज कर सकते हो। तो फिलहाल इसको आप स्किप कर दीजिए, क्योंकि ये माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से एक एडिशनल ऑप्शन है जिससे माइक्रोसॉफ्ट को सजेस्ट करेगा, टिप्स करेगा, या फिर माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे जो एप्लीकेशन दिखाई देंगे वो जो आप सिलेक्ट करते हैं उससे रिलेटेड रहेंगे, वो टॉप में एप्लीकेशन आपको सजेस्ट करेगा वैसे, तो उसकी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। उसके बाद use your phone from your PC, तो अगर आपका फ़ोन आपके पीसी से यूज़ करना है तो ये ये सेटिंग भी बाद में आप कर सकते हो, और इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है कि भाई किस तरह से आप अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं अपने पीसी के साथ। ये एक फीचर है विंडोज़ का जो अभी आप यूज़ करना चाहते हो तो आप यहाँ पे ये क्यूआर कोड स्कैन करके यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे स्किप करता हूँ क्योंकि इसकी स्टार्टिंग में करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपका फ़ोन का पूरा का पूरा फीचर्स आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब फ़ोन में आए हुए कॉल, मैसेजेस, सारी चीज़ें यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो बस आपको यहाँ पे स्कैन करना है और आगे प्रोसेस करना है कंटिन्यू। ये स्टार्टिंग के टाइम पे ज़रूरत नहीं, इसलिए मैं इसे स्किप कर रहा हूँ। कैसे अपने कंप्यूटर या laptop के साथ अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते, इसका एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया जिसकी लिंक आपको Description में मैं दे दूंगा गाइज। उसके बाद आ रहा है Office comes with your device, क्योंकि ये जो laptop मैंने ऑर्डर किया है बेसिकली इस laptop के साथ ऑफिस 2021 बेसिकली फ्री है। विंडोज़ और ऑफिस दोनों भी यहाँ पे मिल रहे हैं, और उसके लिए यहाँ पे बोला है कि वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट आपको यहाँ पे फिर मिल रहा है। तो यहाँ पे गॉट इन बटन पे आप क्लिक कर सकते हैं और इसे आप आ, मतलब यहाँ पे ले सकते हैं। बेसिकली ये आपको फ्री मिल रहा है। और आ, अगर यही laptop सेम आप लेना चाहते हो तो Description में हमने इसकी लिंक भी दी है, अमेजोन से हमने ये परचेस कर लिया है। बेसिकली एक ऑफिस यूजर के पर्सपेक्टिव से ये laptop बहुत यूजफुल है क्योंकि इसमें माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आपको फ्री में मिलता है, प्लस विंडोज़ मिलता है, और यहाँ पे रैम वगैरह जो डिटेल्स है मैं आगे आपको बताऊंगा इसमें कितनी रैम वगैरह है, जो कि अगर आप खरीदना चाहते हैं ऑफिस यूज़ के लिए तो आप खरीद सकते हैं, जिसमें आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल या पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन बनाना है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में काम करना है, तो उसके लिए ये laptop आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। फिलहाल तो मैं यहाँ पे गॉट इन बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ता हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे एप्लीकेशन बेसिकली फ्री मिले है, तो भाई इसे भी हम इंस्टॉल कर लेंगे। So let's go ahead guys, now सब कुछ इंस्टॉल हो गया, सारी सेटिंग्स हमने कर ली है जो रिक्वायर्ड सेटिंग्स थी। अब आप देख सकते हैं getting things ready for you, this might take a few minutes, don't turn off your PC, इसे चालू रहने दीजिएगा। और एक इंपॉर्टेंट बात, जैसे आप laptop खरीदते हो उससे पहले चार्जिंग पे लगा लीजिए, क्योंकि ये सेटिंग्स आपको करनी पड़ती है और इसके लिए लगभग पाँच से दस मिनट लगेंगे लगेंगे। तो जब आप laptop लेते हो तो जाहिर सी बात है उसमें वो चार्जिंग पहले से नहीं रहेगा, तो चार्जिंग लगा के रखिएगा। फिलहाल मैंने इसे चार्ज करके रखा था तो इसीलिए मैंने इसे चार्जिंग नहीं लगाया, इसकी ज़रूरत नहीं थी। ऑलमोस्ट देयर मैसेज आ चुका है एंड ये देख सकते हैं आप यहाँ पे हमारा laptop रेडी हो चुका है। यहाँ पे जैसे laptop रेडी हो चुका है, स्टार्ट बटन पॉपअप होके आ रहा है विंडोज़ का। अब यहाँ पे ये Windows 11 है तो नीचे आपको यहाँ पे टास्क बार दिखाई दे रहा है, विंडोज़ का यहाँ पे बटन, मतलब विंडोज़ का जो लोगो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और माइक्रोसॉफ्ट एज ये ब्राउज़र आपको डायरेक्टली मिल जाता है, बिकॉज ये माइक्रोसॉफ्ट का है तो माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र मिलेगा। मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप क्रोम ज़्यादा यूज़ करते हो तो पहले क्रोम ब्राउज़र यहाँ पे डाल दीजिए, सॉफ्टवेयर में पहले क्रोम ब्राउज़र डाल दीजिए, क्योंकि क्रोम में बहुत सारे एक्सटेंशन वगैरह की हमें आदत होती है तो क्रोम ब्राउज़र आप यहाँ पे डायरेक्टली माइक्रोसॉफ्ट एज में सर्च करके क्रोम ब्राउज़र डाल दीजिए। उसके बाद डेस्कटॉप आने के बाद कुछ चीज़ें, जैसे डेस्कटॉप के ऊपर यहाँ पे दिस पीसी का आइकॉन नहीं है, कंट्रोल पैनल का आइकॉन नहीं है, तो वो कैसे लाएंगे वो मैं पहले बताना चाहूँगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे पर्सनलाइज में क्लिक करना है। पर्सनलाइज पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे थीम्स पे क्लिक करना है। थीम्स में जाने के बाद यहाँ पे Desktop Icon Settings ये ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे लुक एट here एक पॉपअप आएगा छोटा सा, जिसमें आपको सेलेक्ट करना है, आपको कंप्यूटर चाहिए, आपको यूजर्स फाइल्स चाहिए तो वो भी ले लो, नेटवर्क चाहिए नेटवर्क का आइकॉन भी आप ले सकते हैं और यहाँ पे कंट्रोल पैनल भी ले सकते हैं। ये सारे आइकॉन्स यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। वैसे नेटवर्क आइकॉन की इतनी ज़रूरत नहीं है, बाद में आप हाइड भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सारे आइकॉन आएंगे कैसे अभी। जैसे मैं इसे ओके कर देता हूँ और मैं इसे क्लोज कर देता हूँ यहाँ पे इसको, तो आप देख सकते हैं डेस्कटॉप पे सारे आइकॉन आ चुके हैं। उसके बाद अगर आपको वॉलपेपर वगैरह बदलना है, थीम्स वगैरह बदलना है, तो सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल है। डिस्प्ले सेटिंग में जाओ, पर्सनलाइज में जाओ, सारी चीज़ें आप यहाँ से जाकर पर्सनलाइज कर सकते हैं। तो ये सारी बेसिक चीज़ें, बैकग्राउंड बदलना है, कलर्स, थीम्स, लॉक स्क्रीन वगैरह सब कुछ यहाँ पे बदल सकते हैं। तो बेसिकली laptop लेने के बाद क्या-क्या सेटिंग्स करनी है आपको यहाँ पे दिखाई दिया। laptop किस तरह से स्टार्ट होगा, तो आप यहाँ पे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट भी स्टार्ट करके देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे विंडोज़ की की प्रेस करता हूँ और यहाँ पे मैं एक्सेल टाइप करता हूँ। देखते हैं कि भाई एक्सेल, वर्ड या पावर पॉइंट जो है हमारा इंस्टॉल हुआ है कि नहीं। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक्सेल ऐप करके नाम आ रहा है। So now I am going to click on it. Here it is, Microsoft Excel install हो चुका है जो कि 2021 मुझे मिला इसके साथ, एंड मैं इसे ओपन करता हूँ। ये रहा। सो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आपको दिखाई दे रहा है। ओके, चालू हो चुका है। साथ में यू गॉट इट ऑफिस करके लिख के आएगा। यहाँ पे आपको इसका भी कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ेगा, नेक्स्ट करना पड़ेगा, उसके बाद कंफर्म करना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि जो सेम अकाउंट आपने लॉगिन किया है उस अकाउंट को आप यहाँ पे जब लॉगिन करोगे, एक्सेल चालू करोगे, वर्ड चालू करोगे, तो वो सबसे पहले आपका प्रोडक्ट है, ये पहला पहला है ना डायरेक्टली, तो आपके ईमेल आईडी से ये एक्टिवेट हो जाएगा। आपको एक प्रोडक्ट की कंफर्म किया जाएगा, ऑफिस, होम एंड स्टूडेंट, ये आपको यहाँ पे कंफर्म होगा क्योंकि ये lenovo ने ऑलरेडी दिया है इसके अंदर। सो माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से ये है ना, बेसिकली आपको एक विंडोज़ मिलता है जो कि उसके लिए आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होना चाहिए, और इसे भी एक्सेस करने के लिए आपके पास माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होना चाहिए। तो माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट से हमने लॉगिन किया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी एक्सेल में स्टार्ट कर चुका हूँ और मैं सारे टर्म्स एंड एग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर चुका हूँ। तो ये ऑफिस मुझे मिल चुका है, ठीक है। यहाँ पे मैं इसे नेक्स्ट करता हूँ, डोंट सेंड ऑप्शनल डेटा पे क्लिक करूँगा क्योंकि मुझे ऑप्शनल डेटा की ज़रूरत नहीं, एंड फाइनली इसे डन कर देता हूँ। तो ये छोटी सी सेटिंग्स है जो आप वर्ड, एक्सेल या पावर पॉइंट में से कोई भी एप्लीकेशन स्टार्ट करोगे तो ये पॉपअप आएगा आएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो यूज़र है उसका नाम यहाँ पे आ रहा है अक्षय बोर, राइट। यहाँ पे यूज़र का नाम आ गया, मतलब ये ऑफिस 2021 आपके लिए लाइफ टाइम यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है, राइट। तो अभी आपको ऑफिस का अलग सा मतलब सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये भी मैंने आपको दिखाया कि भाई इसमें सॉफ्टवेयर कैसे स्टार्ट करके आप देख सकते हैं, उसके लिए क्या क्या करना है स्टार्टिंग में।
तो बेसिक जो रिक्वायर्ड सेटिंग्स है वो मैंने बता दी। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। इसके बाद क्या क्या ध्यान में रखना है नया laptop लेने के बाद। वैसे भी इस laptop की खासियत मैं बता देता हूँ। इस laptop में एक इंटरेस्टिंग बात मुझे अच्छी लगी। यहाँ पे हमारा जो वेबकैम रहता है ना बेसिकली जिसके थ्रू हम लोग लाइव लेक्चर्स वगैरह लेते हैं, मैं जनरली अलग अलग वेबिनार लेता हूँ तो मुझे वेबकैम की ज़रूरत पड़ती है। तो वेबकैम यहाँ पे इन्होंने क्या किया, वेबकैम तो दिया लेकिन इसे टर्न ऑन और ऑफ का ऑप्शन दिया। मतलब यहाँ पे देखिए, अगर मैं इस तरफ इस स्लाइडर को करूँगा, छोटा सा एक नॉच दिया है जिससे मैं इस तरफ करूँगा तो ये बंद हो जाएगा, एंड मैं इसे करूँगा इस तरफ तो ये हो जाएगा चालू। और यहाँ पे आपको इसे रिमूव करना पड़ेगा कैमरा देखने के लिए। बेसिकली अभी तक मैंने इसे रिमूव नहीं किया, ये, ये रहा, ये आप रिमूव करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, राइट, कैमरा, राइट। तो कैमरा इसके पीछे था, लेकिन इस इन्होंने ये प्रॉपर इंस्ट्रक्शन यहाँ पे लगाया था, जो कि जिसकी मदद से आपको पता चले कि भाई यहाँ पे उन्होंने कैमरा बंद के लिए ऑप्शन दिया, इस तरफ बंद होगा, इस तरफ आपका वेब कैमरा जो है चालू हो जाएगा। तो आपको लाइव लेक्चर्स लेने हैं तो ये चालू रखिए, नहीं तो बंद रखिए। नॉर्मली इसे क्यों दिया गया है, आपने ये सुना भी होगा, जो मार्क जुकरबर्ग है उन्होंने अपने laptop के जो कैमरा है उसके आगे उन्होंने टेप लगा दिया था, ऐसे कैमरे के आगे। क्यों लगाया था? क्योंकि कोई भी आपका कैमरा हैकर्स हैक कर सकता है। अगर आपके सामने कोई एप्लीकेशन ओपन भी नहीं है तो भी हैकर्स ऐसा कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं जिससे आपके कैमरा से डायरेक्टली वो पिक्चर्स आपके लाइव वीडियोज़ कैप्चर कर सकता है। तो इसीलिए उन्होंने ये एक नया ऐड कर दिया इन्होंने, काफ़ी अच्छा है। आ, बहुत सारे laptop में नहीं रहता, लेकिन इस laptop में स्पेशली है, तो मैं रिकमेंड करूंगा अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसे परचेस कर लीजिए। साथ ही में मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा इसका कॉन्फ़िगरेशन कि भाई इसमें क्या रैम कैसा कुछ है, वो सारी चीज़ें मैं आप यहाँ पे बताना चाहूँगा। तो यहाँ पे आप अपने laptop का कॉन्फ़िगरेशन भी देखना चाहते हैं कि भाई कौन सा रैम है, क्या है कि नहीं, एग्जैक्टली जो आपने ऑर्डर किया है बेसिकली वो भी आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है, और मैंने कौन सा ऑर्डर किया है ये भी आपको दिखाई देगा अभी। तो बेसिकली क्या करना है, ये जो दिस पीसी आइकॉन दिखाई दे रहा है ना यहाँ पे, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है, और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप प्रॉपर्टीज़ में जाओगे। जैसे आप यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में जाओगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी चीज़ें आ जाती है। ये है प्रोसेसर इलेवंथ जनरेशन का आई थ्री का प्रोसेसर, बराबर है, यही मैंने ऑर्डर किया है eleventh I three, right, eleventh generation I three. जब भी आप ऑर्डर करोगे कोई भी laptop, लेटेस्ट प्रोसेसर ज़रूर ऑर्डर करो। आई थ्री में लेटेस्ट इलेवंथ या ट्वेल्थ जनरेशन ऑर्डर करो। आई फाइव ऑर्डर कर रहे हो तो आई फाइव नहीं, Intel five, Intel five order कर रहे हो तो उसमें इलेवंथ या ट्वेल्थ जनरेशन ऑर्डर करो। सो ये इलेवन जनरेशन का मैंने ऑर्डर किया है। और उसके बाद एट जी बी रैम यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है, यूजेबल कितना है। उसके बाद डिवाइस आई डी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, प्रोडक्ट आई डी दिखाई दे रहा है। ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे ब्लर रखूँगा क्योंकि वो सारी चीज़ें दिखा रही नहीं वीडियो में बेसिकली, और सारी मतलब इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो चलिए नया laptop खरीदने के बाद कैसे सेटअप करना है ये मैंने step by step आपको बता दिया। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि भाई इस laptop को यूज़ कैसे करना है, मतलब प्रॉपरली यूज़ कैसे करना है, इसका performance बढ़ाने के लिए, इसकी बैटरी लाइफ बढ़ाने के लिए, या फिर बहुत सारी चीज़ें जैसे इसे सिक्योरली कैसे यूज़ करें, सारी चीज़ें मैं step by step आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। सबसे पहली टिप्स मैं आपको दूंगा कि आपको laptop को अप टू डेट रखना है, इसका जो विंडोज़ है वो अपडेट रखना है। अपडेट रखने का रीज़न ये बेसिकली अगर विंडोज़ को आप अपडेट रखते हो तो विंडोज़ के अंदर एक एंटीवायरस रहता है जो प्री इंस्टॉल होता है विंडोज़ डिफेंडर। अब आपको एंटीवायरस अलग से डालने की जरूरत नहीं। अभी बहुत सारे लोग इस कंफ्यूजन में होते हैं कि भाई अभी laptop तो ले लिया, क्या हमें एंटीवायरस लेने की भी जरूरत है? नहीं, विंडोज़ को आप अप टू डेट अपडेट रखो और उसके अंदर जो विंडोज़ डिफेंडर है उसे आप ऑन रखो। बेसिकली वो ऑन ही रहता है, आपको ऑफ नहीं करना है क्योंकि वो ऑफ सेटिंग भी अवेलेबल रहता है। लेकिन अगर आपके विंडोज़ को आपने अपडेट रखा है, विंडोज़ डिफेंडर अगर आपका एक्टिव है तो आपको कोई एंटीवायरस की जरूरत नहीं। मेरे हिसाब से तो कोई एंटीवायरस की जरूरत नहीं। मेरे ऑफिस में यहाँ पे सात आठ laptop है जहाँ पे जिसमें बेसिकली हमने बस विंडोज़ डिफेंडर ही रखा है, कोई एंटीवायरस नहीं रखा है और हम पिछले कुछ सालों से इसे यूज़ कर रहे हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि मैं एंटीवायरस की अलग सा मतलब थर्ड पार्टी एंटीवायरस लेने की जरूरत नहीं। वो अननेसेसरी क्या करता है, आपके laptop को यहाँ पे स्लो कर देता है एंटीवायरस भी, राइट। तो इसलिए आपको एंटीवायरस यहाँ पे ज़रूरी नहीं, पहले मैंने बता दिया। तो ये पहली चीज़ याद रखना है कि भाई laptop को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको अप टू डेट रखना है, जिससे आपका विंडोज़ डिफेंडर जो एंटीवायरस विंडोज़ की तरफ से वो भी अप टू डेट रहेगा और वो अलग अलग मैलिसिस को डिटेक्ट करता है। हाँ, अगर आप laptop में ज़्यादा पेन ड्राइव यूज़ कर रहे हैं, कहीं से भी पेन ड्राइव लाया तो उसे आप laptop में डायरेक्ट यूज़ कर रहे हो तो उस टाइम पे आपको स्कैन करने के लिए एंटीवायरस की ज़रूरत हो सकती है। पर हम ज़्यादा आजकल पेन ड्राइव वगैरह यूज़ नहीं करते क्योंकि सारी स्टोरेज हम ऑनलाइन रखते हैं या फिर फाइल शेयरिंग के लिए हम टेलीग्राम वगैरह बहुत सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, गूगल ड्राइव वगैरह वगैरह। दूसरा टिप्स मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, आपके laptop का फाइंड माई डिवाइस ऑन होना चाहिए, जो कि सेटअप के दौरान मैंने आपको बताया, वो भी सिक्योरिटी के लिए यूजफुल है। laptop इनकेस अगर आपका गुम हो गया तो फाइंड माई डिवाइस से आप उसे फाइंड कर सकते हैं। तीसरी चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा, आपके laptop को पिन और password होना चाहिए, जो कि ऑलरेडी मैंने स्टार्टिंग में बताया कि पिन सेटअप कैसे करना है। चौथी चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि भाई आपके laptop के अंदर आप पावर सेविंग मोड जो होता है ना, पावर सेविंग मोड, उसे आप एक्टिवेट करके रखो। अब इसे कैसे ऑन करना है, एक्टिवेट करना है, ये ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए, उसमें सेटिंग्स में बताया है, Description में मैं लिंक दूंगा। कंप्यूटर की सेटिंग का पूरा पूरा डिटेल वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको Description में मिलेगी। अब ये पावर सेटिंग मोड में होता क्या है बेसिकली, इसमें मतलब जैसे ही आप स्क्रीन टाइम सेट कर सकते हैं कि भाई आप स्क्रीन पे काम कर रहे हो तो ठीक है, नहीं काम कर रहे हो तो ये ऑटोमेटिक लॉग ऑफ होना चाहिए, राइट, या हाइबरनेट मोड पे जाना चाहिए। तो वो क्या होता है बेसिकली आपका बैटरी सेव हो जाता है। आप बोलोगे बैटरी सेव होता है तो क्या होगा, बैटरी सेव होता है तो बैटरी की वर्किंग लाइफ भी बढ़ जाती है। यस, बैटरी लाइफ अगर आपको बढ़ानी है तो बैटरी आप कम यूज़ करोगे, कम ड्रेन होगी तो वो फिर battery life automatically, battery cycles वहाँ पे बढ़ने वाले हैं। तो जब आप laptop नहीं यूज़ कर रहे हो तो ऑटोमेटिकली वो पावर सेविंग मोड क्या करता है, उसे उसका स्क्रीन जो है वो लॉग ऑफ कर देता है या फिर स्क्रीन को बंद कर देता है, जिससे बहुत कम पावर यूटिलाइज होता है। तो इसलिए पावर सेटिंग जो होती है ना, पावर सेविंग मोड की सेटिंग्स, वो ज़रूर आप सेट कर लो। उसका ऑलरेडी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जिसमें सेटिंग सब समझाया, तो Description में लिंक है, ज़रूर चेक कर लेना। पावर सेविंग मोड तो इसलिए मैंने बताया ताकि बैटरी लाइफ बढ़े, लेकिन laptop का performance अगर आपको बढ़ाना है तो laptop को कूल रखना बहुत ज़रूरी है। आप बोलोगे कूल रखना मतलब फ्रिज में रख दे क्या? नहीं, ऐसा नहीं करना है। laptop को बेसिकली आपको क्या करना है, कूलिंग पैड पे रखेंगे तो वेल एंड गुड। लाइक आप इधर तीस पैंतीस हज़ार का laptop ले रहे हो तो पाँच सौ रुपये का उस कूलिंग पैड की खर्चा कर दो, कूलिंग पैड ले लो। बेसिकली कूलिंग पैड से बेसिकली क्या होता है, आपका जो laptop हीट होता है ना, वो हीट एग्जॉस्ट हो जाता है वहाँ पे और ज़्यादा हीट नहीं होता है। कूलिंग पैड यहाँ पे मैं स्क्रीन के ऊपर आपको दिखा रहा हूँ और मेरे ऑफिस में लगभग सभी laptop पे हम कूलिंग पैड यूज़ करते हैं। और ज़्यादातर laptop आप इस तरह से रखो, अगर आप कूलिंग पैड नहीं यूज़ करते हो तो आप laptop पूरा ग्राउंड पे टच करके मत रखो। एटलीस्ट वो बेसिकली स्पेस रहना चाहिए ताकि नीचे से जो उसके एग्जॉस्ट है, फ़ैन की जो गर्म हवा निकल रही, फ़ैन से जो गर्म हवा निकल रही laptop के से वो बाहर चली जाए। तो इसीलिए laptop को थोड़े से हाइट पे रखा करो। हाँ laptop का नाम लैब है, मतलब आप लैब पे लेके बैठ जाओ, लेकिन मैं वो रिकमेंड नहीं करूँगा क्या, क्योंकि laptop हीट होता है, गर्म होता है, तो आप भी कंफर्टेबल नहीं समझोगे काम करने के लिए। हमेशा रिकमेंडेड यही कि आप laptop के लिए कूलिंग पैड लीजिए। साथ ही में मैं आपको रिकमेंड और चीज़ करूँगा, अगर आप laptop ग्राफिक के लिए और वीडियो एडिटिंग जो टास्क है जिसमें माउस का ज़्यादा यूज़ होता है उसके लिए यूज़ कर रहे हो तो आप माउस एक्सटर्नली यूएसबी माउस लगा लीजिए, क्योंकि टच पैड बार बार यूज़ करने से टच पैड भी फेल होता है, मैंने देखा ऑलरेडी। सो टच पैड बहुत ज़्यादा यूज़ करने से वो फेल हो जाता है, वो एक बार स्टिकी हो जाता है, राइट, वो प्रेस ही रह जाता है। तो इसलिए टच पैड को बस आपको क्या करना है, तभी यूज़ करना है जब आपका ज़्यादा काम नहीं है माउस के साथ, राइट, तब आप टच पैड का यूज़ कीजिए। लेकिन ग्राफिक काम है, क्योंकि ग्राफिक में माउस का काम ज़्यादा होता है, तो आप माउस अलग सा एक्सटर्नली लगा लीजिए ताकि आपका डिवाइस का ओवरऑल performance बढ़ाना है तो ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेगी गाइस। तो कूलिंग पैड लगा लो, ये एक्सटर्नल माउस लगा दो, मैं तो रिकमेंड करूँगा एक्सटर्नल कीबोर्ड भी लगा दो, वो आपके कंफर्ट के लिए, क्योंकि laptop का कीबोर्ड जो होता है वो बहुत ही कॉम्पैक्ट, मतलब कम साइज़ में वहाँ पे बिठाया रहता है। तो जब आप ज़्यादा काम करते हो बैठ के तो हमेशा एक एक्सटर्नल कीबोर्ड लगाओ और वहाँ पे आप टाइपिंग करो, जो कि आपको कंफर्ट फील होगा, आपकी बॉडी के लिए रिलैक्स फील होगा। तो एक थोड़ा सा हेल्थ टिप्स भी दे रहा हूँ, ये हेल्थ टिप्स का चैनल नहीं है, लेकिन एक बता रहा हूँ कि भाई ये भी ज़रूरी है। और मैं जब भी काम करता हूँ laptop के ऊपर तो हमेशा एक्सटर्नल कीबोर्ड और माउस लगाता हूँ ताकि मैं ज़्यादा देर तक वहाँ पे काम कर सकूँ। इसके अलावा laptop के अंदर जो हार्ड डिस्क के अंदर डेटा पड़ा है हमारा, जिसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट फाइल होती है, उन सभी का आप रेगुलर बैकअप के लिए आप गूगल ड्राइव यूज़ करो या माइक्रोसॉफ्ट का वन ड्राइव यूज़ करो। गूगल ड्राइव का पंद्रह जी बी का फ्री मिलता है और उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो मैंने बनाया कि गूगल ड्राइव कैसे इस्तेमाल करना है, पंद्रह जी बी फ्री में कैसे यूज़ करना है। उससे आप फाइल किसी के साथ शेयर कर सकते हैं, अपना बैकअप ऑटोमेटेड रख सकते हैं। और साथ ही में अगर आप गूगल ड्राइव का पेड वर्जन भी लेना चाहते हो तो बहुत ही कम प्राइस में आपको मिल जाता है, मतलब लगभग दो हज़ार रुपये में आपको मिल जाता है लगभग दो सौ जी बी डेटा। तो आप वहाँ पे भी अपना डेटा स्टोर करके रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट डेटा का बैकअप लेकर रख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा। क्योंकि क्या होता है, कई बार laptop लॉस होता है, हार्ड डिस्क की प्लांटर्स क्रैश हो जाते हैं, एस एस डी है तो वेल एंड गुड, लेकिन हार्ड डिस्क है तो वहाँ पे डेटा लॉस होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो इसलिए गूगल ड्राइव या फिर माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव पे अपना बैकअप लेके रखो। और साथ ही मैं एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे बताना चाहूँगा, ये बहुत सारे लोग इग्नोर कर रहे हैं जिनके पास laptop है, वो लोग भी मैंने खुद देखा है। अगर आपको laptop पे काम नहीं है अभी तो उस laptop को आप शट डाउन करो सारे एप्लीकेशन क्लोज करके। हाँ, अगर आपको लगता है यार फ्रीक्वेंटली मुझे इस laptop को ओपन करना पड़ रहा है, मतलब आधे घंटे के बाद फिर से काम आ सकता है, तो उस टाइम पे आप सारे एप्लीकेशन ऑन रख के laptop को बस आप स्क्रीन बंद करके रख दोगे तो भी चलेगा, क्योंकि वो हाइबरनेट मोड पे चला जाता है, पावर कम यूज़ होता है वहाँ पे, बट वहाँ पे laptop चालू है। तो मैं रिकमेंड करूँगा अगर आपका काम नहीं, सपोज आप रात को अभी काम नहीं करने वाले हो, laptop बंद कर दो, शट डाउन कर दो पूरा, और उसके बाद उसे ऐसी जगह पे रखो जहाँ पे मॉइस्चर कम है या फिर जहाँ पे गर्मी भी कम है, तो ऐसी जगह पे उसे रखो। हमेशा बैग में laptop रखा करो जब उसे आप इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, तो जिससे आपके laptop का performance डेफिनेटली बढ़ेगा क्योंकि उसमें डस्ट वगैरह नहीं जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने अभी आपको step by step बताई, ये सारी आप अगर अपने laptop के साथ करते हो जिससे आपके laptop की वर्किंग लाइफ भी बढ़ेगी। तो ये सारी टिप्स मैंने आपको बताई जिससे आपके laptop का performance बढ़ेगा, वर्किंग लाइफ बढ़ेगी। और ये टिप्स अच्छी लगी है तो भैया लाइक कर दो वीडियो को। साथ ही में मैं बताऊंगा कि भाई अगर आपके laptop का स्पीड आपको बढ़ाना है तो उसके ऊपर हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया था जो कि आपको ऊपर यहाँ पे मिल जाएगा या फिर नीचे Description में मिल जाएगा उसके लिंक, तो वीडियो जरूर चेक कीजिए। भाई laptop का अगर आपको स्पीड बढ़ाना है तो भाई स्टार्टअप एप्लीकेशन होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, उसे आप कैसे बंद कर सकते हैं वो मैंने सेटिंग करके दिखाया, जरूर चेकआउट कीजिए उस वीडियो को भी। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए। मैं मिलता हूँ कुछ और इंटरेस्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए Description में हमारी एप्लीकेशन की लिंक है जहाँ पे आप घर बैठे बैठे स्किल कोर्सेज सीख सकते हैं, ज़रूर चेकआउट करो हमारे एप्लीकेशन की लिंक। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना। Bye bye.